हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Competition Crackers में। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, इधर यूपीएससी, स्टेट पीसीएस, एसएससी या किसी अन्य एग्जाम की, तो आप हमारे चैनल को जरूर से subscribe कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि इन एग्जाम से रिलेटेड, अ, वीडियो लेक्चर्स आपको हमारे चैनल पे फ्री में अवेलेबल कराए जाते हैं दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं ल्यूसेंट का, ठीक है, एक बार मैं वो चेंज कर देता हूँ। ल्यूसेंट का है ये, Lucent politics, Indian politics and, uh, constitution का जो है लेक्चर नंबर, अ, 5 है ये, ठीक है। तो लेक्चर नंबर 5 है ये, तो इसको हम आज की इस वीडियो में कवर करने वाले हैं दोस्तों। तो पिछली वीडियो में हमने देखा था दोस्तों अबाउट Constitutional assembly कि किस तरीके से Constitutional assembly फॉर्म हुई, किस, कितने मेंबर्स उसमें थे और किस तरीके से जो है हमारा constitution को ड्राफ्ट किया गया, ये सारी चीजें हमने पिछले वीडियो में देखी थी। आज की इस वीडियो में हम दोस्तों देखने वाले हैं कि जो कमेटी बनाई गई थी, ठीक है, जो जो कमेटी जो है Constitutional assembly के अंदर बनाई गई थी फॉर ड्राफ्टिंग द constitution या constitution को फॉर्म करने के लिए, वो सारी कमेटीज को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो मेक श्योर वीडियो को आप कंप्लीट देखना और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना। ऑलराइट दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो ये है नेम ऑफ द कमिटीज और इनके चेयरमैन कौन-कौन थे वो सब हम यहाँ पर देखेंगे। तो फर्स्ट में अगर हम बात करते हैं दोस्तों, फर्स्ट नंबर पे है हमारी ड्राफ्टिंग कमेटी, जो कि हमने पिछले वीडियो में ही डिस्कस कर लिया था। डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो थे ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, ठीक है। ये पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन थे। अगर जिस भी बंदे ने पिछली वीडियो नहीं देखी है, जाके आई जो बटन आता है ऊपर वहां पर आपको मिल जाएंगे वीडियो लेक्चर्स, या ये वीडियो एंड होने देना, एक प्लेलिस्ट आएगी पॉलिटिक्स और ज्योग्राफी दोनों की, पॉलिटिक्स वाली प्लेलिस्ट में जाना, सारे पिछले लेक्चर्स देख लेना। ऑलराइट, फिर चलते हैं दूसरी कमेटी के बारे में बात करते हैं दोस्तों। तो committee on rules and procedure, यानी कि किस तरीके से रूल्स बनेंगे, किस तरीके के प्रोसीजर्स बनेंगे, इसके लिए जो कमेटी बनाई गई थी उसके जो चेयरमैन थे दोस्तों वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ऑलराइट, फिर बात करते हैं दोस्तों थर्ड में, तो स्टीयरिंग कमेटी, स्टीयरिंग कमेटी के भी अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और इसी के साथ साथ फाइनेंस एंड स्टाफ कमेटी इसके भी जो अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो आप देख सकते हैं कि इन तीन चीजों के, रूल्स एंड प्रोसीजर के, स्टीयरिंग कमेटी के और फाइनेंस एंड स्टाफ कमेटी के जो अध्यक्ष थे, चेयरमैन थे, वो हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ठीक है। और इसी के साथ साथ फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। फिर बात करते हैं दोस्तों क्रीडेंशियल कमेटी की। तो क्रीडेंशियल कमेटी के जो अध्यक्ष थे वो थे अलादी कृष्णस्वामी अय्यर। तो अलादी कृष्णस्वामी अय्यर जो थे वो क्रीडेंशियल कमेटी के अध्यक्ष थे। फिर बात करते हैं हाउस कमेटी की। तो हाउस कमेटी के जो अध्यक्ष थे वो थे बी पट्टभाई सीतारमैया, ठीक है, बी पट्टभाई सीतारमैया थे हाउस कमेटी के।
फिर देख लेते हैं ऑर्डर ऑफ बिजनेस कमेटी। तो बिजनेस कमेटी के कौन थे? के एम मुंशी। तो के एम मुंशी का नाम भी इंपॉर्टेंट है, बिजनेस कमेटी पूछा भी गया है पुराने एग्जाम में, तो आप याद कर लेना इसको। फिर बात करते हैं ad hoc committee on national flag. तो नेशनल फ्लैग को लेके जो एडहॉक कमेटी बनाई गई थी उसके भी चेयरमैन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। फिर बात करते हैं committee on functions of constitution, constituent assembly की कॉन्स्टिट्यूएंट Assembly का फंक्शन किस तरीके से होगा, उस वो जो कमेटी बनाई गई थी उसके अध्यक्ष थे जीवी मावलंकर। बहुत इंपॉर्टेंट नेम है, याद कर लेना इसको भी। फिर है स्टेट कमेटी के अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू, तो ये तो इंपॉर्टेंट नेम है, first prime minister of India है, तो ये स्टेट कमेटी के अध्यक्ष थे, ये भी एकदम नोट करने वाली चीज है। फिर है advisory committee on fundamental rights, minorities and tribals excluded areas, तो ये भी बहुत बार पूछा गया है दोस्तों, और इसके अध्यक्ष थे वल्लभ भाई पटेल। फिर बात करते हैं माइनॉरिटीज सब कमिटीज, तो इसके थे एच सी मुखर्जी, ठीक है, तो वल्लभ भाई पटेल वाला तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर है फंडामेंटल राइट्स सब कमेटी, तो सब कमेटी के फंडामेंटल राइट्स सब कमेटी के जो अध्यक्ष थे वो थे जे बी कृपलानी। फिर बात करते हैं दोस्तों north east frontier tribals areas, Assam excluded partially excluded areas sub committee, तो इसके जो अध्यक्ष थे वो थे गोपीनाथ बारदोली। तो मीन्स जितना भी हमारा जो, अ, नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन है उस सब के जो ट्राइबल्स माइनॉरिटीज वहां के थे उनको जो वो उनके जो मेंबर थे यहाँ पर, उनको जो रिप्रेजेंटेटिव मेंबर थे वो थे गोपीनाथ बारदोली, ठीक है। इसके अलावा, अ, excluded and partially excluded areas other than those in Assam sub committee, तो जो एक्सक्लूडेड एरिया थे या पार्शियली एक्सक्लूडेड एरिया थे उनके जो अध्यक्ष थे वो थे ए बी ठक्कर, तो ये आप याद रखना। फिर है यूनियन पावर कमेटी, तो ये दोनों तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि यूनियन पावर कमेटी और यूनियन constitu-, constitution कमेटी, तो इनके थे जवाहरलाल नेहरू। आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, यूनियन यूनियन जहां पर भी आएगा तो मेन यूनियन के हेड कौन थे, प्राइम मिनिस्टर उस टाइम के, तो वो कौन थे, जवाहरलाल नेहरू। इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। फिर से ये रिपीट हो गया, ड्राफ्टिंग कमेटी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो हमने देख लिए दोस्तों। तो आप देख सकते हैं कि कितने सारे चेयरमैन थे और हर एक चीज को, हर एक बैकग्राउंड को, हर एक स्टेट को, हर एक पार्ट को जो है रिप्रेजेंट किया गया था हमारी कॉन्स्टिट्यूशन, Constitutional assembly में। तो यही कारण है, मैंने बताया था कि किस तरीके से जो constitution है वो सबको एक नजरिए में रखते हुए डिजाइन किया गया था, क्योंकि हर ग्रुप से, हर कैटेगरी से जो है एक एक मेंबर को वहां पर लाया गया था, एक एक कमेटी जो है इनकी बनाई गई थी दोस्तों। तो एक बार फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं। तो drafting committee B R Ambedkar, committee on rules of procedures doctor Rajendra Prasad, steering committee Rajendra Prasad, finance and staff commission Rajendra Prasad, credential committee Alladi Krishnaswamy Ayyar, house committee बी पट्टभाई सीतारामैया। फिर है order of business committee K M Munshi. फिर है ad hoc committee on national flag तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। फिर committee on function functions of constituent assembly G V Mavalankar, state committee Jawaharlal Nehru, और फिर है advisory committee on fundamental right minorities and tribal excluded areas Vallabh Bhai Patel, मैंने बताया मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है ये। फिर है minority sub committee H C Mukherjee, fundamental right sub committee J B Kripalani, north east frontier tribal area and Assam excluded partially excluded areas sub committee Gopinath Bardoloi. फिर है excluded and partially excluded areas other than in Assam sub committee A V Thakkar, union power committee Jawaharlal Nehru, union committee union constitution committee Jawaharlal Nehru और ड्राफ्टिंग कमेटी के डॉक्टर बी आर अंबेडकर। अब इनमें से इंपॉर्टेंट तो सबसे पहले तो ये तीन तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आप अपने दिमाग में एकदम सेट करके रखना। उसके बाद दोस्तों जो ये वाला है हमारा एडवाइजरी कमेटी ऑन ये फंडामेंटल राइट माइनॉरिटीज यानी कि वल्लभ भाई पटेल जिसके हेड थे, वो आप एकदम अपने दिमाग में रखना। और इसी के साथ साथ स्टेट कमेटी इंपॉर्टेंट है आपका, और फंक्शंस ऑफ फिर ये नेशनल फ्लैग से जो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा जो है आपका क्रीडेंशियल कमेटी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तीनों इंपॉर्टेंट हो गए, और ड्राफ्टिंग कमेटी। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें तो आप अपने दिमाग में मेमोरी में सेव करके रखना, या नोट्स बनाने तो आप इनको लिखना और उसको बाद रिवाइज करके इसको याद कर लेना दोस्तों। तो ये एक बार में तो रिवाइज नहीं होंगे दोस्तों, तो आप इस वीडियो को दोबारा देखना, दो तीन बार इस वीडियो को आप देखना, तो अपने आप ही आपके दिमाग में ये सारे के सारे नेम सेट हो जाएंगे दोस्तों, और एग्जाम्स में पूछा जा सकता है यहाँ से। ठीक है दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में सिर्फ हम इतना ही देखते हैं, क्योंकि अगर आप रिवाइज भी करेंगे तो आप दोबारा इस वीडियो को प्ले करेंगे तो जितना शॉर्ट होगी उतना सही है ये वीडियो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही देखते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना दोस्तों, और share करना इस वीडियो को अपने और भी दोस्तों के साथ जो तैयारी कर रहे हैं किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की। और इसी के साथ साथ subscribe जरूर से कर देना चैनल को, और नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करना ताकि जो भी नेक्स्ट वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको पहुंच जाए, क्योंकि रोज जो है नेक्स्ट पार्ट आते रह रहे हैं। ये हमारा पांचवा पार्ट है, इससे पहले के चार पार्ट हमने बनाए हुए हैं, अब छठा पार्ट सातवां पार्ट जो है कंटिन्यूअसली आता रहेगा। सब्सक्रिप्शन आपको कर लेना है, ठीक है। और इसी के साथ साथ share भी कर देना अपने दोस्तों के साथ, और कमेंट में जरूर बताना वीडियो आपको कैसी लगी, पसंद आई कि नहीं आई आपको वीडियो, ये आप कमेंट सेक्शन में बता देना। और अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आई तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि लाइक ही लाइक करना है। अगर पसंद नहीं आई, बेकार लगी वीडियो तो डिसलाइक कर दो, और कमेंट में जरूर बताना कि क्यों आपने डिसलाइक की है, क्या रीजन है, ताकि हम उसमें इंप्रूवमेंट कर सकें दोस्तों। तो इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं end. Thank you for watching the video. Meet you in next lecture. Till then good bye. Thank you. जय हिंद, जय भारत।